हेलो एवरीवन, फिर देखते हैं इस वीडियो में SURFACE AREA AND VOLUME के questions, important questions class tenth, SURFACE AREA AND VOLUME। अब ये क्वेश्चन दिया हुआ है, two right circular cone have their heights in ratio one ratio three and radii in the ratio three one ratio three ratio one, what is the ratio of volume. Question two क्या गिवन है इसमें, हाइट का रेशियो दिया हुआ है, तो सपोज कर लेते हैं H one ratio H two given है, वो क्या है वन रेशियो थ्री, राइट। तो एच वन इक्वल टू क्या हो जाएगा H and H two equal to क्या होगा थ्री एच। क्या रेशियो था, हम किस फॉर्म ले लेंगे, वन रेशियो थ्री है तो कोई ना कोई कांस्टेंट इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हाइट का है तो हमने इसको एच, एच से मल्टीप्लाई कर दिया और इसमें भी एच से, तो ये क्या हो गई एच और ये क्या हो गया थ्री एच। तो पहले कोन का, कोन की हाइट एच वन, दूसरे की क्या हो गई एच टू। फिर रेडियस का वॉल्यूम रेडियस का सॉरी रेशियो दिया है, R one ratio R two given है, वो क्या गिवन है थ्री रेशियो वन। तो क्या करेंगे इसमें आर वन इक्वल टू कोई कांस्टेंट का मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री आर, वो रेडियस गिवन है, आर टू इक्वल टू क्या हो जाएगा वन आर, ओनली आर हो गया, राइट। अब क्या निकालना है रेशियो ऑफ देयर वॉल्यूम। तो फर्स्ट वॉल्यूम क्या सपोज कर लेते हैं वी वन और दूसरा क्या वी टू, और किसका वॉल्यूम फाइंड आउट करना है सर्कुलर कोन का। कोन का वॉल्यूम क्या होता है one by three pi R one square H one upon one by three pi R two square H two. ये कैंसिल आउट, आर वन के प्लेस पे क्या रख देंगे, क्या पुट कर देंगे थ्री आर, थ्री आर का होल स्क्वायर। एच वन के प्लेस पे क्या पुट कर देंगे, एच वन इक्वल टू क्या है एच, आर टू के प्लेस पे क्या रख देंगे आर का स्क्वायर इंटू एच टू के प्लेस पे क्या रख देंगे थ्री एच। ये कैंसिल हो गया, क्या आएगा nine R square upon three R square हो जाएगा। आर स्क्वायर स्क्वायर कैंसिल हो गया, थ्री से कैंसिल कर दो नाइन को तो थ्री रेशियो वन। तो वॉल्यूम का रेशियो क्या आ गया V one upon V two. Question में क्या गिवन थे एक तरह से देखें तो उनके हाइट का रेशियो दिया था तो एच का मल्टीप्लाई करके हाइट निकाल ली, आर वन आर टू दिया था हमने we one by we to लगाया, और हमें पता है कोन का वॉल्यूम क्या होता है one by three pi R square H, R one H one R two H two use किया और वैल्यू फाइंड आउट कर ली, राइट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है क्वेश्चन में, volume and SURFACE AREA of solid, solid hemisphere are numerically equal, right. SURFACE AREA of hemisphere, volume of hemisphere क्या है इक्वल है। तो थर्ड क्वेश्चन में let radius of hemisphere is equal to R, ये हमने ले लिया। तो क्या निकालने, वॉल्यूम निकालने, volume of hemisphere, volume of hemisphere क्या होगा, क्या फार्मूला होता है, two by three pi R cube. और SURFACE area क्या है, SURFACE area, SURFACE area of hemisphere क्या होता है हमारे पास, two pi R square, right. अब क्या करना है, दोनों क्या है, इक्वल है, क्या वॉल्यूम तो we SURFACE area को हमने एस सपोज कर लिया, दोनों की वैल्यू अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है, गिवन है, इक्वल है, तो we equal to S कर दिया, राइट। ये we equal to S दोनों वॉल्यूम और SURFACE area equal है, वैल्यू रख दो two by three pi R cube two pi R square. अब क्या हो गया, पाई से पाई को कैंसिल कर दो, पाई से पाई कैंसिल कर दिया और टू से टू कैंसिल कर दो, आर क्यूब थ्री का मल्टीप्लाई थ्री आर स्क्वायर, एक आर इसमें कैंसिल हो जाएगा तो आर इक्वल टू क्या आएगा, थ्री are, right. पूछा क्या था, diameter of the sphere, diameter क्या होगा, डी इक्वल टू होता है टू इंटू रेडियस, राइट। तो डी इक्वल टू, सॉरी ये आर इक्वल टू थ्री आएगा, D equal to two into radius, two into three equal to क्या आ गया, सिक्स सेंटीमीटर। यदि हमने सेंटीमीटर में इसको सपोज किया तो वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है ना। SURFACE area, वॉल्यूम और SURFACE area निकाला, वॉल्यूम और SURFACE area इक्वल दिया था according to question, value put कर दी, आर की वैल्यू आर स्क्वायर से square, R square cancel, R बचा इसमें, तो two into radius of hemisphere, ये क्या आ गया, डायमीटर, राइट। तो इस तरह से डायमीटर हमारे पास कितना आ गया, ये कितना हो गया हमारे पास, सिक्स सेंटीमीटर, राइट। लेकिन इसमें क्वेश्चन में ये नहीं गिवन है कि टोटल SURFACE area, तो यदि हम टोटल SURFACE area लिखेंगे हेमीस्फेयर का तो वो थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। Total SURFACE area of hemisphere क्या है, three pi R square, right. तो इसको थ्री पाई आर स्क्वायर कर लो और ये सपोज कर लो कि टोटल गिवन था, राइट। तो थ्री जब हो गया तो नाइन, थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, इधर इधर से भी थ्री से हो जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, ठीक है ना। और ये टू फिर कैंसिल नहीं होगा तो ये नाइन बाई टू आ जाएगा, यहाँ भी बाई टू होगा, तो आर is equal to कितना आ गया, नाइन बाई टू हो जाएगा, राइट। तो फिर इसको डी is equal to क्या होगा, टू इंटू रेडियस लिखेंगे हम, Two into radius equal to two into nine by two equal to nine centimetre होगा, right. Total area, total surface area of hemisphere हम यहाँ पे यूज करेंगे, क्योंकि गिवन नहीं है कि कर्व SURFACE area नहीं गिवन है, SURFACE area बोला गया है। तो total SURFACE area as a क्या सपोज कर लें इसको कि total SURFACE area of hemisphere क्या होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर। अब ये टू टू कैंसिल नहीं होगा, थ्री का मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है ना, और ये क्या आ जाएगा three three nine by two हो गया, ठीक है ना। आर स्क्वायर से इसका आर स्क्वायर कैंसिल, तो ये फार्मूला कर दिया diameter equal to two into radius, two two cancel nine centimetre, right. आगे देखते हैं इसमें अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन में गिवन है, कह रहा है volume of right circular cylinder with its height is equal to, with its height is equal to the radius is twenty five one by seven, right. Radius और इसकी हाइट क्या इक्वल है, this question. तो सबसे पहले R equal to twenty five one by seven, H equal to sorry twenty five one by seven, twenty five one by seven, right. Okay, radius एक सेकंड, इसमें गिवन है एच इक्वल टू आर, ये वॉल्यूम गिवन है आपका, ठीक है ना, रेडियस नहीं है वॉल्यूम, लेकिन कंडीशन क्या है कि आपको वॉल्यूम दिया हुआ है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर गिवन है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर गिवन है आपको, और वो कितना गिवन है twenty five one by seven centimetre cube, one by five twenty five one by seven centimetre ये गिवन है, और एच और आर इसमें इक्वल गिवन है, राइट। तो हाइट आपको निकालनी है, तो क्या करेंगे कि वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, इसकी वैल्यू ये है twenty five one by seven, ये गिवन है twenty two by seven. Are की वैल्यू आर और एच क्या है सेम है, तो आर के प्लेस पे एच रख दो, पुट कर दो, क्योंकि हमें एच निकालनी है। आर के प्लेस पे हमने एच पुट कर दिया तो स्क्वायर हो गया ये twenty five one by seven हो गया। इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हमारे पास कितना आएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो एच क्यूब हो गया, राइट, और ये आ गया one seventy six by seven, twenty two by seven into H cube. इसको इसको कैंसिल कर देना, one seventy six upon twenty two equal to H cube हो गया। सॉल्व कर लेना तो एच की जो वैल्यू होगी वो आ रही है टू सेंटीमीटर।
राइट। इसको डिवाइड डिवाइड कर दो तो एट से कैंसिल हो जाएगा, ये एट आ गया, तो h cube equal to eight, h equal to two centimetre, right. इस तरह से इस क्वेश्चन को कर लेंगे।